सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो हज़ार चौबीस की all new Bajaj Pulsar N one fifty के बारे में। तो ये जो है दो हज़ार चौबीस का बिल्कुल ही लेटेस्ट वेरिएंट है। तो यहाँ पर आपको एन वन फिफ्टी की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। खैर थोड़े बहुत स्क्रैचेस लग गए हैं। तो ये एन वन फिफ्टी है जो कि ये बिल्कुल ही लेटेस्ट वेरिएंट है और इसकी जो पहचान है वो आपको इधर देखने को मिल जाएगी। तो फ्यूल टैंक पे आपको मिल जाएगी ई ट्वेंटी की ब्रांडिंग, जो कि ये बी एस सेवन का या फिर B S six phase two का पहचान है। बाकी जो मेन अपडेट हुआ था वो था बाइक के कंसोल में। लेकिन भाई जो चीज़ आप लोग थंबनेल देख के आए हो कि आपको एन वन ट्वेंटी फाइव मिलने वाली है, तो वो बिल्कुल ही रियल है। तो भाई जो एन वन ट्वेंटी फाइव है वो आपको आने वाले दो से तीन महीने के बीच में देखने को मिल जाएगी। कंपनी ने पहले लॉन्च किया N two fifty, N one sixty, फिर एन वन फिफ्टी, तो अब जो है आपको एन वन ट्वेंटी फाइव भी देखने को मिल जाएगी। तो इस वीडियो में आपको मिलने वाला है review bajaj की pulsar एन वन फिफ्टी का। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को बाइक के फ्यूल टैंक से। टैंक पे आपको इधर मिल जाएगी pulsar की ब्रांडिंग, जो कि आपको ब्लैक क्रोम में देखने को मिलने वाली है। और इधर जो है आपको ऊपर के साइड मिल जाएगा मोबाइल चार्जिंग का पोर्ट, जो कि आप ये देख सकते हैं। और इसमें जो है इधर आपको मिल जाएगा राउंड शेप में फ्यूल कैप, जिस पे कि आपको ई ट्वेंटी की ब्रांडिंग मिलने वाली है। अगर इसे आप खोलते हैं तो आपको यहाँ पर यहाँ पर की इंसर्ट करने का स्लॉट मिल जाता है। और अगर फ्रंट में आए तो इधर आपको मिल जाता है फ्रंट में ट्यूबलेस टायर, जो कि आपको मिल जाएगा। इसकी जो प्रोफाइल है वो आपको मिलने वाली है अस्सी नब्बे सत्रह की। बाकी यार इधर आपको कुछ ऐसे मिल जाते हैं रिफ्लेक्टर्स, और फ्रंट का जो व्हील है इस पर आपको कुछ ऐसे मिलने वाले हैं स्ट्राइप्स, जो कि रेड और वाइट कलर के रहने वाले हैं। और इसका जो फ्रंट का डिज़ाइन है एलॉय का, वो आपको कंपनी ने नया दिया है। बाकी जो ये डिज़ाइन है ये तो ठीक है। और इसका जो ब्रांड है रिम का, वो आपको इंड्योरेंस का मिल जाएगा। फ्रंट के जो टायर्स हैं वो आपको एम आर एफ ब्रांड के मिलने वाले हैं। और इसका जो मिडगार्ड है वो आपको डुअल टोन में मिलेगा। ये आपको मिलेगा ग्लॉस में, ये आपको मिलेगा मैट में। बाकी इधर जो है आपको मिल जाएगी ए बी एस की ब्रांडिंग। और अगर इधर के साइड आएँ तो इधर आपको मिल जाती है डिस्क ब्रेक, जिस पे कि आपको मिल जाती है ए बी एस की रिंग। और जो ब्रेक कैलिपर्स हैं वो क्रेमिका के किसी किसी मॉडल में आपको देखने को मिल जाएंगे। बाकी जो है इधर भी आपको ए बी एस की ब्रांडिंग देखने को मिलने वाली है। और बाइक का जो इंजन है वो आपको वन फिफ्टी सी सी का देखने को मिल जाएगा, जो कि ये आपको air cooled five speed gear box के साथ मिलेगा। बाकी जो है ये इंजन आपको किक स्टार्ट के साथ भी मिलता है। और ये engine D T S I नहीं है। पहचान ये है कि इस बाइक में आपको डुअल प्लग नहीं मिलता, ये बाइक जो है सिंगल प्लग के साथ आती है। और इसके जो मैक्स पावर है और जो टॉर्क है वो आपको नीचे मिल जाएगा, पढ़ लेना भाई वो सब, तो वो मुझे उतना एग्जैक्ट याद नहीं है। और इसकी जो Mileage है वो आपको लगभग पैंतालीस से पचास की मिल जाएगी। स्पीड जो है ये गाड़ी आपको वन ट्वेंटी एट के आसपास तक का दे देती है।
और इसमें जो है आपको ये मिल जाता है सिंगल हॉर्न का सेटअप। बाकी जो एग्जॉस्ट है इधर आपको मिलने वाला है कैटलिटिक कन्वर्टर, जो कि नॉर्म को फुलफिल कर देता है। और बाइक का जो इंजन है इधर आपको मिल जाएगा इंजन का ऑयल, जिसपे कि आपको मिल जाएंगे ग्राफिक्स ब्लैक और रेड कलर के। और ये जो है डुअल पार्ट में रहेगा, ऊपर का जो पार्ट है वो ग्लॉस में है और जो नीचे का पार्ट है वो मैट में रहने वाला है। बाकी यहाँ जो किक है ये काफ़ी ठीक काम कंपनी ने कर दिया है। और इसके जो फुट पेजेस हैं राइडर के, तो ये वाला जो है आपको फोल्डेबल मिल जाएगा, लेकिन इसमें कंपनी ने कोई भी स्प्रिंग इंस्टॉल नहीं किए हैं। जो फुटरेस्ट पिलियन का है वो भी आपको फोल्डेबल देखने को मिलने वाला है। बाकी यहाँ जो है इस बाइक में आपको कंपनी पीछे भी डिस्क ब्रेक प्रोवाइड करा देती है, जिसमें कि आपको पीछे ए बी एस नहीं मिलता। ये गाड़ी सिंगल चैनल ए बी एस के साथ आती है। पीछे आपको सिर्फ मिल जाएगा आर एल बी सेंसर, यानी कि ए बी एस तो नहीं है लेकिन आप वो स्किड भी नहीं करने वाला है। और इसमें जो है आपको कंपनी प्रोवाइड करा देती है अंडर वेली एग्जॉस्ट, जो कि ये आपको साउंड काफ़ी बेसी प्रोवाइड कराने वाली है। बाइक में आपको डुअल स्टैंड का भी सेटअप देखने को मिलने वाला है, जो कि आपको सर्विस में काफ़ी ज़्यादा हेल्प प्रोवाइड कराएगा। और इसमें जो है पीछे आपको मिल जाते हैं एम आर एफ ब्रांड के टायर, और जो टायर पीछे का है वो आपको मिलेगा एक सौ बीस अस्सी सत्रह का। और जो इसके रिम्स हैं वो आपको मिलते हैं इंड्योरेंस ब्रांड के, तो आप ब्रांडिंग देख सकते हैं। बाकी जो टायर्स है वो तो ट्यूबलेस ही रहने वाला है। और पीछे का जो कैलिपर है वो आपको सिंगल पिस्टन के साथ देखने को मिलेगा। पीछे का है तो उतना बाइट की ज़रूरत नहीं होती है। बाकी अगर पीछे के पार्ट में आए तो इस बाइक में आपको सिंगल पीस में ग्रैब रेल मिल जाता है। जो बाइक की टेल लाइट है वो आपको कंपनी एल ई डी की प्रोवाइड कराती है, जो कि एन का ये सिग्नेचर टेल लाइट है। जो इंडिकेटर्स हैं वो आपको सॉलिड मिलते हैं, यानी कि ये फ्लेक्सिबल नहीं है। पीछे जो है कुछ ऐसी आपको टेल टाइडी मिल जाएगी और रिफ्लेक्टर्स आपको इधर मिल जाएंगे। नंबर प्लेट आपकी यहाँ पर लगने वाली है। बाकी ये काफ़ी शॉर्ट टेल टाइडी रहने वाली है। पीछे के साइड आए तो पीछे आपको कुछ ऐसा हगर गार्ड देखने को मिल जाता है, तो इसे आप रिमूव कर दोगे तो ज़्यादा आपकी बाइक का लुक अच्छा आएगा। खैर कंपनी को ये देना पड़ेगा, क्योंकि कंपनी की मजबूरी है कि कंपनी इस गाड़ी में आपको ये हगर गार्ड दे, क्योंकि भाई ये चीज़ भी नॉर्म के अंडर में आती है। जो बाइक का स्विंग आर्म है वो आपको बॉक्सी शेप में देखने को मिलेगा, ये आपको गोला नहीं मिलने वाला है। और अगर ऊपर के साइड आए तो बाइक में कुछ ऐसी आपको मिल जाती है सिंगल पीस में सीट, जो कि बहुत ही चौड़ी है। यहाँ पर आपको मिल जाएगी एन वन फिफ्टी की ब्रांडिंग और ग्राफिक्स आपको मिल जाएंगे ब्लैक और सिल्वर के। तो ये जो है इस बाइक का ब्लैक कलर रहने वाला है। बाकी यहाँ टैंक पे आए तो टैंक जो है पूरा ब्लैक रहेगा, कुछ आपको ग्राफिक्स मिल जाएंगे मैट ब्लैक में, जो कि आप देख सकते हैं। बाकी अगर साइड में आए तो इधर आपको एन वन सिक्सटी की तरह कोई भी ब्रांडिंग नहीं मिलती है। ग्राफिक्स आपको इधर भी मिल जाएंगे वाइट, रेड और ये सब के, तो वो आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ जो साइड के पैनल्स हैं इस पर आपको कुछ एयर वेंट मिल जाएंगे। ये वाला जो पार्ट है आपको मिलेगा कार्बन फाइबर टचअप के साथ।
और बाइक का जो इंजन है वो इधर से कुछ ऐसा आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी यार इसमें आपको ये देख लो सिंगल स्पार्क प्लग देखने को मिल जाता है। और इसका जो भाई गियर का लीवर है वो आपको सिंगल रॉड पे माउंटेड मिलेगा। जो गियर का पैटर्न है वो आप देख लो, तो भाई कुछ ऐसा आपको गियर का पैटर्न देखने को मिलने वाला है। और इसमें जो है कंपनी आपको दे देती है सिंगल स्टैंड, डुअल स्टैंड मिल जाता है। साथ ही भाई आपको मिल जाता है side stand engine cut off switch का फीचर भी। और इसका जो चेन कवर है वो आपको ओपनड मिलता है। ये गाड़ी आपको सील्ड चेन कवर के साथ देखने को नहीं मिलती है। लुक्स तो काफ़ी अच्छे हो जाते हैं लेकिन मेंटेनेंस काफ़ी ज़्यादा बाइक मांगती है। पीछे जो है आपको मिल जाता है मोनोशॉक, जो कि आप देख सकते हैं ये इंड्योरेंस ब्रांड का है और ये एडजस्टेबल सस्पेंशन रहने वाले हैं। बाकी जो है इस गाड़ी में आपको लेग गार्ड वगैरह मिल जाएगा, अभी इंस्टॉल नहीं है। अब आते हैं ऊपर के साइड, तो बाइक का जो मीटर कंसोल है वो आपको मिलने वाला है फुली डिजिटल, जो कि आपको नेगेटिव डिस्प्ले के साथ देखने को मिलेगा। साथ ही इसमें आपको मिल जाएगी मोबाइल फ़ोन की कनेक्टिविटी। इधर आए तो आपको मिल जाती है स्विच, इंजन किल स्विच की, सेल्फ स्टार्ट की, और इधर आपको मिल जाता है बटन कंट्रोल का, कंसोल का। बाकी ये आपको मिल जाएगा इंडिकेटर, हॉर्न, पास वगैरह आपको इधर मिल जाएगा। और बाइक का जो फ्रंट लुक है वो आपको सेम एन वन सिक्सटी के जैसा मिलेगा। यहाँ पर आपको मिल जाएगा एल ई डी का लाइट, एल ई डी की D R Ls, number plate आपकी यहाँ पर प्लेस होगी। छोटी सी आपको मिल जाएगी वाइज़र। इसमें बाइक कोई भी आपको विंडशील्ड नहीं मिलती है। तो बाइक का जो पूरा लुक है वो आप एक बार चेकआउट कर सकते हैं कि ओवरऑल जो है ये बाइक आपको कैसी देखने को मिलती है। तो इसका जो प्राइस है वो आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को। अगर आपको भाई bajaj कोई बाइक परचेज़ करनी है तो आप लोग शोरूम पे कांटेक्ट कर सकते हैं। नीचे आपको मिल जाएगा शोरूम का कॉन्टैक्ट नंबर, एड्रेस, डिटेल्स। तो भाई लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।